अभिवादन सभी को। और शिक्षक दिवस का आज अवसर है और मैं इस अवसर पर अपने समस्त गुरुओं को नमन करती हूँ। हम सब अपने जीवन में आज जो कुछ भी हैं वो अपने गुरुओं के कारण हैं। गुरु ने ही हमें वो मार्ग दिखाया है कि जीवन में हम कुछ कर सकें, हम सफलता अर्जित कर सकें। तो गुरु के जीवन पर गुरु किस प्रकार अपने शिष्य को सांचे में ढालते हैं, इस पर एक अद्भुत कहानी मैं आपको सुनाती हूँ। बहुत समय पहले की बात है, एक गुरुकुल था, उसमें सभी तरह के बच्चे पढ़ते थे, बड़े-बड़े राजा महाराजा और साधारण आदमी के बच्चे भी वहाँ पर पढ़ते थे। तो वर्षों की शिक्षा पूरी होने के पश्चात जब सभी शिष्य अपने घर लौटने की तैयारी में थे, तो गुरुजी की कड़क आवाज़ सबके कानों में पड़ी कि सभी शिष्य मैदान पर एकत्रित हो जाएं। तो सभी शिष्य मैदान पर एकत्रित हो गए। तो गुरुजी ने कहा कि आज आपको अपने घर जाना है, लेकिन शिक्षा पूर्ण होने के लिए मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग एक दौड़ को और पूरा करें। यह एक बाधा दौड़ होगी, इसमें आपको तेज़ दौड़ना होगा, कूदना होगा, पानी पर भी चलना होगा और एक अंधेरी सुरंग को पार करके गुजरना होगा। अब सभी शिष्य तैयार हो गए। नियत समय पर दौड़ प्रारंभ हुई और दौड़ को पूरा करते करते वो एक अंधेरी सुरंग के पास पहुंच गए और अंधेरी सुरंग से शिष्य होके गुजरने लगे और अंत में सभी लोगों ने दौड़ पूरी करी और सभी मैदान में गुरुजी के पास पहुंच गए। अब गुरुजी ने कहा कि कुछ शिष्यों ने यह दौड़ बहुत जल्दी पूरी कर ली, कुछ ने कुछ समय लगाया और कुछ ने बहुत ज़्यादा समय लगाया, ऐसा क्यों है? इस प्रश्न का उत्तर मुझे चाहिए। तो एक शिष्य ने कहा कि गुरुजी, शुरुआत में सभी का व्यवहार एक साथ था, सभी एक साथ दौड़ रहे थे, लेकिन अंधेरी सुरंग के पास पहुंचते ही सबका व्यवहार बदल गया। उस अंधेरी सुरंग में कुछ तीखे नुकीले पत्थर थे जो हम सबके पैरों में चुभ रहे थे। कुछ लोगों ने तेज़ी से उस दौड़ को पूरा किया, कुछ लोग बहुत संभल संभल के चल रहे थे और कुछ तो ऐसे लोग थे जो उन कंकड़ों को अपनी जेब में रख रहे थे ताकि आने वाले किसी व्यक्ति को उसकी चुभन का सामना ना करना पड़े। तो गुरुजी ने कहा कि वो लोग, वो विद्यार्थी जिन्होंने उन पत्थरों को अपनी जेब में रखा हुआ है, वो आगे आ जाएं। तो वो विद्यार्थी आगे आ गए। उन्होंने आगे आकर गुरुजी ने कहा कि अब वो पत्थर सभी को दिखाओ। तो जब शिष्यों ने अपनी जेब से वो नुकीले पत्थर निकाले तो पता चला कि ये पत्थर नहीं वरन बहुमूल्य हीरे थे। और गुरुजी ने कहा कि ये बहुमूल्य हीरे दूसरों का रास्ता साफ करने वालों को मेरा इनाम है, दूसरों का मार्ग प्रशस्त करने वालों को मेरा इनाम है। फिर गुरुजी ने समझाया कि यह जो रेस है ये जीवन की भागम भाग को दर्शाती है। गुरुकुल से आगे निकलकर आपको जीवन में इसी तरह की दौड़ का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अंततः वही सफल होगा जो अपनी सफलता की इमारत में परोपकार की ईंटें भी ज़रूर रखेगा।
क्योंकि यह परोपकार ही है जो अंततः हमें समृद्ध बनाता है। तो मुझे अपेक्षा है जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं कि वो अपने जीवन की इस भागम भाग में जो भी इमारत बनाएंगे उसमें परोपकार की ईंटें ज़रूर लगाएंगे और इस देश को, इस विश्व को सभी लोगों के लिए जीवन जीने योग्य बनाएंगे, सभी लोगों का मार्ग प्रशस्त करेंगे और सभी लोगों के लिए एक बेहतर विश्व बनाएंगे। नमस्कार।